हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में एक ज़बरदस्त हटके रेसिपी जिसमें हम लोग बना रहे हैं देगी चना पुलाव एक नए अंदाज में, और इसके साथ है दही वाली मिर्ची का अचार। आप चाहे तो इसको रायते के साथ में भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही गज़ब का कॉम्बिनेशन है। एक बार अगर आपने ये रेसिपी बना ली तो बार बार बनाना चाहेंगे। चलिए कैसे बनाना है सीख लेते हैं। सबसे पहले मैंने एक फ्राइंग पैन ली है जिसमें मैं तेल गरम करूँगी। तो यहाँ पे मैंने चार से पाँच बड़े चम्मच ऑयल गरम कर लिया है और इसमें मैंने 200 ग्राम मिर्चें ली हैं जो कि इस तरह से मोटी वाली मिर्चें हैं और इनको मैंने तेल में डाल दिया है। मिर्चों में मैंने स्लिट लगा लिया था वरना ये बहुत ज़्यादा उड़ती हैं, तो इसलिए ये उड़ रही है तो इसके ऊपर लिड लगा दिया मैंने, जिससे छींटे बाहर नहीं आएँगे और पड़ेगा नहीं। तो बस एक साइड से हल्का हल्का छींटे कम आने लगी हैं तो इसको स्टर कर दे रही हूँ मैं, फ्लेम लो कर दी है मैंने और वापस से हमें इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। मिर्चों को हमें ज़्यादा कुक नहीं करना है, इसके ऊपर बस हल्का सा कलर आ जाना चाहिए और ये मिर्चें जो हैं गोल्डन ब्राउन सी हो जानी चाहिए, तब तक आपको कर लेना है। कुछ कुछ हरी मिर्चें इस तरह की ग्रीन रहेंगी, कुछ कुछ पे कलर आ जाएगा। जब ऐसा हो जाए तो आप सारी मिर्चों को प्लेट में निकाल कर साइड पे कर लीजिए। देखिए मिर्चों का कलर इस तरह का होना चाहिए, बहुत ही ज़बरदस्त सा। अब जो बचा हुआ तेल है आप उसको उसी में रहने दीजिए और फ्लेम ऑफ कर दीजिए। और फ्लेम ऑफ करने के बाद में इसमें हमें डालनी होगी हाफ कप दही। इसी के साथ मैं इसमें डाल रही हूँ नींबू का रस, एक पूरे लेमन का जूस डाला है मैंने, आप चाहे तो इमली का पल्प भी डाल सकते हैं। सौंफ एक टीस्पून, ज़ीरा एक टीस्पून, एक टीस्पून मैं इसमें काली राई डाल रही हूँ। इसके साथ ही थोड़ा सा हमें अजवाइन डालना होगा एक चौथाई चम्मच। कलौंजी हमें डालनी है इसमें हाफ टी स्पून यानी आधे छोटे चम्मच। हल्दी पाउडर एक तिहाई चम्मच। नमक यहाँ पे दो टीस्पून ऐड करूँगी मैं, जितनी मिर्चें हैं उस हिसाब से दो से तीन टीस्पून जाएगा इसमें नमक। तो मैंने दो टीस्पून डाली है, हस्बे ज़रूरत आप डालिएगा। करी पत्ता मैंने डाली है बीस पच्चीस और इसमें मीठेपन के लिए गुड़ डाल रही हूँ मैं। एक से दो चम्मच गुड़ डालिएगा ग्रेट कर कर, गुड़ से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और ये मिर्ची का अचार खट्टा मीठा सा बनेगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। और बस यहाँ पे इसको चला दीजिए और अब फ्लेम को आपको हाई कर लेनी है। जब तक जैसे ही फ्लेम हाई करेंगे ना ये कुक होना शुरू हो जाएगी और दही है, दही का मॉइस्चर निकलने लगेगा और ये कुछ इस तरह का हो जाएगा। अब आपको लगातार इसको कुक कर लेना है फ्लेम हाई कर कर, और हाई फ्लेम पे ये मसाला बिल्कुल भुन जाता है और यहाँ पे बहुत ही ज़बरदस्ती भुनने की खुशबू आ रही है। जब थोड़ा दही इसमें भुन जाता है, हल्का हल्का तेल सरफेस पे नज़र आने लगे, तो आप क्या करें, सारी मिर्चों को इसमें डाल दीजिए फ्राई कर कर रखी हुई और लगातार स्टर करते रहिए। यहाँ पे आपको फ्लेम को ना लो रखना है ना मीडियम, बिल्कुल हाई रहेगी क्योंकि जो थोड़ा बहुत मॉइस्चर है वो ड्राई होता रहेगा और इसी में मिर्चें कुक होती जाएंगी और इस तरह से मिर्चों में बहुत अच्छा ये जो मसाला है उसका फ्लेवर भी आ जाएगा। तो ये जो मिर्चें हैं तीखी तो थोड़ी बहुत हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा खट्टी, बहुत ज़्यादा स्पाइसी और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होंगी। तो अगर आपको मिर्चें खाना पसंद हैं और आपको मिर्चों का अचार अच्छा लगता है फ्रेंड्स, तो आप ये वाली दही वाली मिर्चें जो कि खट्टी मीठी तीखी सी होती है ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट देगी और बहुत ही अच्छा लगता है।
तो देखिए यहाँ पे लगातार मैं इसको चला रही हूँ और ये जो मॉइस्चर ड्राई होने लगा है और ये मिर्चें अब सूख गई हैं, मसाला भी भुन गया है और मिर्चों में अंदर जो हमने कट लगाया था, चीरा लगाया था, ये जो मसाला है उसके अंदर जा रहा है। तो बस इसी तरह का जब ये हो जाए तो इसको निकाल लेंगे, फ्लेम ऑफ कर देंगे। और अच्छी बात यह है कि आप इस मिर्चों के अचार को 10 से 15 दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत अच्छी रहती है। आप चाहे तो इसको एयर टाइट डब्बे में कर कर फ्रिज में भी रख सकते हैं और बस इसको एंजॉय कर सकते हैं। जब भी आपको दिल कर रहा हो मिर्चों का अचार खाने का, खाने के साथ में लंच में, डिनर में आप इसको ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा अच्छी है, एज अ साइड डिश आप इसको सर्व कर सकते हैं। तो ये वाली दही वाली मिर्चों का अचार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए अब हम लोग देगी चना पुलाव सीखते हैं, जिसको बनाने के लिए एक बड़ा वेसल लिया है मैंने, जिसमें मैंने चार से पाँच टेबल स्पून तेल डाली है। जब ये तेल गर्म हो गई तो इसमें मैंने तीन प्याज ली है मीडियम साइज़ की और इस प्याज को स्लाइसेस में कट कर लिया है। प्याज मैं गोल्डन फ्राई कर लूँगी, जिस तरह से हम बिरयानी के लिए ब्रिस्ता फ्राई करते हैं ठीक उसी तरह। प्याज हमारा बहुत ही अच्छा गोल्डन ब्राउन हो गया है और इसका कलर बहुत अच्छा आ चुका है, तो सारी प्याज मैं निकाल लेती हूँ। प्याज खाली करने के बाद में फ्लेम को बिल्कुल लो कर दीजिए या बंद कर दीजिए और इसमें दो टमाटर डालिए स्लाइसेस कर कर। इसके साथ ही मैं इसमें हरी मिर्चें डाल रही हूँ, तो छः सात पीस हरी मिर्चों को क्रश कर कर डाला है मैंने। एक दालचीनी का टुकड़ा लौंग डाली है मैंने, छः सात पीस हरी इलायची, एक बड़ी इलायची, काली मिर्च के दाने पाँच दस पीस और इसके साथ ही कुटा हुआ धनिया तीन तेज़ पत्ता डाल रही हूँ मैं। इसके साथ भुना कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर वन टीस्पून ऐड करेंगे हम लोग इसमें। और अभी भी फ्लेम लो है, इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। तो नमक मसालों के लिए डाल रही हूँ मैं, तो तकरीबन एक बड़े चम्मच डाली है मैंने। और इसके साथ इसमें एक मसाला डाल रही हूँ मैं, यह है मसाला मैजिक जो कि मैगी का आता है, ये मैं दो सैशे इसमें डाल रही हूँ, अराउंड दो से तीन बड़े चम्मच। इसके साथ ही मैं इसमें अदरक लहसुन की पेस्ट ऐड करूँगी तीन चम्मच। और अब फ्लेम मैंने हाई कर दी है और हाई फ्लेम पे इस मसाले को मैं भून लूँगी। तो ये जो मसाला है इकट्ठा आपको डाल देना है और अब फ्लेम हाई कर कर इस मसाले को तब तक भूनना है जब तक टमाटर गल नहीं जाता और ये मसाला भूनकर तेल सरफेस पे नज़र नहीं आने लगता। इन केस अगर आपको यहाँ पे पानी की ज़रूरत पड़े फ्रेंड्स, तो आप थोड़ा बहुत पानी डाल लीजिएगा, तकरीबन एक चौथाई कप, और पानी डालकर मसाले को भून लीजिएगा। मैंने थोड़ा बहुत डाला है, टमाटर का खुद का मॉइस्चर है उसी से ये मसाला भुन रहा है और बहुत ही अच्छा टमाटर गलने तक मैं इसको भून लेती हूँ। देखिए ये टमाटर का मसाला बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है, खुशबू बहुत प्यारी सी आ रही है। आप एक बार ये चना पुलाव ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस मेथड से मैगी मसाला डालकर। इसके साथ मैंने बॉईल कर कर रखे हुए हैं छोले, जो कि काबुली चने हैं। ये मैंने ली थी एक कप, जिसको ओवरनाइट सोक किया था। नमक डालकर मैंने इसको छः सात विसल आने तक बॉईल कर लिया और ये बॉईल किया हुआ चना यहाँ पे डाल दिया है। इसमें थोड़ा बहुत जो मॉइस्चर था, पानी था, वो भी डाल दिया है और इस मसाले में इसको मैं भून लेती हूँ। जब तक ये सूख नहीं जाता, बिल्कुल ड्राई नहीं हो जाता, तब तक इसको भून लेंगे, इससे फ्लेवर आता है। और जैसे ही ये भून जाए, इसमें हम लोग पानी डालेंगे वापस।
क्योंकि हम लोग देगी चना पुलाव बना रहे हैं तो पानी यहाँ पे पुलाव के लिए डालना ज़रूरी है। तो अब यहाँ पे मैंने दो कप चावल लिए थे, इसीलिए तीन कप पानी डाल रही हूँ। यूँ तो जब भी पुलाव बनता है, चावलों का दो गुना पानी डाला जाता है, डबल डाला जाता है, लेकिन मेरा चावल बहुत अच्छे से फुला हुआ है बीस पच्चीस मिनट तक, इसीलिए मैंने तीन कप पानी डाली है और पानी डालकर इस पानी में बॉयल आने का इंतज़ार कर रही हूँ। जैसे ही पानी में बॉयल आ जाएगा, इसमें हम लोग डालेंगे हमारे वॉश कर कर रखा, रखे हुए चावल, जो कि मैंने बासमती रॉ राइस ली है और ये दो कप ली है मैंने। दो कप चावलों को मैंने 20 मिनट पहले भिगो दिया था, ये डाल दिया है सारा निथार कर पानी। चावल डालने के बाद में इसमें मैं नींबू का रस डाल रही हूँ तो पूरे एक लेमन का जूस डाला है मैंने। इसके साथ ही चावलों के हिसाब से पुलाव के लिए नमक डालूँगी मैं तो दो से ढाई चम्मच डाली है मैंने। आप नमक हस्बे ज़रूर डालिएगा, क्योंकि छोले में भी नमक था, प्लस मसाले में भी नमक था। इसके साथ हरा धनिया, पुदीना डालना है और कुछ साबुत हरी मिर्चें डालनी हैं। ये सारी चीज़ें डालकर आप इसको एक बार स्टर कर दीजिए और पाँच से छः मिनट तक मीडियम फ्लेम पे कुक कर लीजिए, लिड लगाकर। बीच में मैंने चेक कराई है और यहाँ पे लिड हटाकर चेक करा रही हूँ मैं। देखें इस तरह से ये खिलना शुरू हो गया है चावल इसमें। तो वापस से लिड लगाएंगे और सात मिनट तक मीडियम फ्लेम पे कुक करेंगे। सात आठ मिनट से ये मीडियम फ्लेम पे कुक हो रहा था और चावलों का पानी खुश्क हो चुका है। थोड़ा बहुत मॉइस्चर है, इस तरह से मैंने चेक कर कर देखा, कनी भी है इसमें। इस पॉइंट पे हमें क्या करना है, जो हमारी फ्राई कर कर रखी हुई प्याज थी ना, वो डालनी है। वो पूरा स्प्रिंकल कर दे रही हूँ मैं। और इसके साथ ही आप इसमें चाहे तो केवड़ा वाटर भी डाल सकते हैं और डालकर इसको दम करेंगे हम लोग। तो 10 से 12 मिनट तक मैं इसको दम कुक करूँगी और उसके बाद में ये ज़बरदस्त सा Degi Chana Pulao रेडी हो जाएगा फ्रेंड्स। देखिए बिल्कुल रेडी है, ज़बरदस्त सा दम आया है और बहुत ही खुशबूदार, बहुत ही मज़े की ये दिख रही है और खाने में बिल्कुल अच्छी है। तो यहाँ पे जो चावलों का दाना है आप देख सकते हैं एक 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 खिला हुआ है और बहुत ही मज़े का ये लग रहा है। मैं सभी तरफ से आपको इसको मिक्स कर कर दिखाती हूँ। देखिए ये कितना मज़े का लग रहा है, यहाँ पे खुशबू बहुत ही ज़बरदस्त आ रही है। आप एक बार इस रेसिपी को इस तरह से मेरे मेथड से घरों पे ज़रूर बनाइएगा, आपको भी ये घर वालों को भी सभी को बहुत अच्छा लगेगा। तो गर्मा गर्म प्लेट कर लेते हैं इस चना पुलाव को, ज़रूर बनाएं। इसके साथ में आप रख लें बूंदी रायता या सिंपल रायता और रख लें ये दही वाली मिर्चों का अचार। फुल कंप्लीट लंच या डिनर मेन्यू आइटम है फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई करें। जब आपको कुछ अलग सा हटके बनाने का दिल कर रहा हो, अपने मेहमानों को कुछ खिलाना हो, अचानक से गेस्ट आ रहे हों, तो बहुत ही सिंपल इजी झटपट रेसिपी है। अगर आपके पास में चने बॉईल कर कर रखे हुए हैं तो आप ये Degi Chana Pulao बना सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त है। या आप अगर स्पेशल बनाना चाहते हैं इसको तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस तरह से एक बार बनाकर देखिएगा, उम्मीद है आपको भी ये बहुत अच्छा लगेगा और आपका भी ये चना पुलाव बहुत ही मज़े का बनेगा। सारी प्रॉपर मेजरमेंट्स फॉलो करेंगे तो ऐसे ही बनेगा आपका भी। एक बार ज़रूर ट्राई करें, उम्मीद है आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर से मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो वीडियो को प्लीज़ एक बार लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। रेसिपी ट्राई करते हैं तो एक बार feedback ज़रूर दीजिएगा। चलिए फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार और बहुत ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.